बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro Tak dot com.
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति Vastu ka Sach सिर्फ कमल नंदलाल के साथ में। तभी तो आपसे कहता हूं कि astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमल नंदलाल तो ये कहता है कि शेयर तो बनता है, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत बड़ा काम करता है। आपका एक शेयर आपके जीवन में सुख समृद्धि और सौभाग्य तो लाता ही लाता है, साथ ब साथ के अंदर किसी दूसरे के जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को दूर करता है। कितने बड़े पुण्य का काम करता है आपका एक शेयर। तभी तो कमल नंदलाल ये कहता है कि शेयर तो बनता है, इसलिए शेयर ज़रूर करें। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कुंडली देखूं, आपकी कुंडली का विवेचन करूं, आपकी कुंडली देख करके कोई आप प्रश्न पूछना चाहते हैं, कोई ऐसी समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं, या आप अपने घर का, ऑफिस का, अपनी इंडस्ट्री का Vastu दिखाना चाहते हैं, या किसी जटिल से जटिल समस्या का सरल समाधान चाहते हैं, कोई उपाय चाहते हैं, तो सीधा जाइए हमारी वेबसाइट w w w dot astro tak dot com पर, सीधा मेरे प्रोफाइल पर आकर सर्विस सेलेक्ट कीजिए, मैं आपके, और वहीं से ही सीधा मुझे कॉल मिला लीजिए, मुझे आपके कॉल का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और Vastu ka Sach में सबसे पहले बात करेंगे आज के विषय पर। मित्रों, आज हम एक बहुत खास विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। इस Vastu दोष के कारण बढ़ती है दुश्मनी। आप बोलेंगे पंडित जी पता नहीं किस तरीके के टॉपिक उठा के लेके आते हैं, ऐसे टॉपिक तो कहीं नेट पर भी नहीं मिलते। सच कह रहा हूं आपसे। देखिए, जो भी बताऊंगा Vastu शास्त्र के अकॉर्डिंगली बताऊंगा, शास्त्र का पूरा आपको व्याख्यान दूंगा, रेफरेंस दूंगा शास्त्र का, और उसके पीछे हम बेसिकली आधार लेते हैं। एक ज़माने में जब वास्तुशास्त्र बना था तब लकड़ी के पलंग नहीं हुआ करते थे, है ना, तब चारपाई हुआ करती थी, तब इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं थे, है ना, तब वायुयान नहीं थे जो पेट्रोल से चल सकें, गैसोलीन से चल सकें, तब ऐसी ट्रेन्स नहीं थी। जीवन कितना बदल गया है। तब टेलीविज़न नहीं था, तब इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, है ना। जीवन कितना बदल गया है और इसी बदले हुए परिवेश में Vastu को भी बदलना पड़ा है। Vastu के नियमों का आधार देखते हुए बहुत सारी चीज़ों को कंपाइलेशन किया जाता है। तो आज जिस हम टॉपिक को कंक्लूड करने जा रहे हैं वो है इस Vastu दोष के कारण बढ़ती है दुश्मनी और आधार क्या है, पहले इस बारे में जानते हैं। देखिए, मानव के जीवन में मित्र भी होते हैं और शत्रु भी होते हैं, और कई बार हम ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिससे हमारे शत्रु बढ़ जाते हैं। मान लीजिए अगर आपने जाने अनजाने किसी की भी परिवार वाले में से किसी के साथ को अपशब्द कह दिया या आपने किसी को छेड़ दिया या तंग कर दिया, तो अगला व्यक्ति आपका शत्रु जरूर बनेगा। समान गुणधर्म वाले ग्रह और दशाओं में भी अक्सर मित्रता होती है और विपरीत गुणधर्म वाले ग्रह और उनकी दशाओं में भी शत्रुता होती है। जैसे इंसानों में है वैसा ग्रहों में भी है। और ज्योतिष में इसे नैसर्गिक ग्रह सारणी कहते हैं। तत्कालिक मित्रता भी होती है और तत्कालिक शत्रुता भी होती है, और नैसर्गिक मित्रता भी होती है और शत्रुता भी होती है, और ऐसा ही इनके दिशाओं में भी है। ऐसे में ग्रहों और उनकी दिशाओं को वर्गों में बांटा जा सकता है। जैसे एक ही टाइप के सूर्य है, मंगल है, है ना, बृहस्पति है। दूसरी टाइप क्या हुई? राहु है, शनि है और बुध हो गया। तीसरी टाइप क्या है? और शुक्र हो गया। तीसरी टाइप क्या है? चंद्रमा और केतु हो गया। ये किसी के न तो शत्रु हैं न मित्र हैं। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देते हैं और यही चीज़ें अप्लाई होती हैं इनकी दिशाओं पर भी। जैसे सूर्य की दिशा पूर्व है तो उसका शत्रु क्या हुआ? पश्चिम दिशा का स्वामी यानी कि शनि। जैसे कि उत्तर दिशा बुध की है तो इसका विरोधाभासी या अपोजिट साइड का जो स्वामी शत्रु कौन हुआ? मंगल। बृहस्पति की दिशा जैसे ईशान है तो राहु की दिशा इसकी अपोजिट जो दिशा है नैऋत्य कोण, उसका स्वामी राहु उसका शत्रु हुआ। चंद्रमा और केतु जैसे मैंने कहा कभी भी किसी ग्रह से न शत्रुता रखते हैं, एक आकाश का स्वामी है और एक व्यय कोण का स्वामी है, और ये शत्रु रहित, शत्रुता रहित इस स्थिति को माना जाता है। कई बार Vastu के अंदर भी हम कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं दिशाओं में, जिसके कारण हमारे शत्रु बढ़ जाते हैं। आइए जानते हैं इस बारे में। वास्तुशास्त्र ये कहता है कि अगर घर को सजाने या संवारने के लिए घर की दीवारों के सहारे अगर हम बेल चढ़ा देते हैं, लताओं को चढ़ा देते हैं, तो शत्रुओं की संख्या बढ़ जाती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार गलत दिशा में बेल और लताओं के चढ़ाने से या चढ़ने से शत्रु धीरे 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 बलवान होते जाते हैं और हम धीरे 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 कमज़ोर होते जाते हैं। बेल और लताओं को घर के मुख्य द्वार पर लगाना भी वास्तुशास्त्र के अनुसार अशुभ फलदायी माना जाता है। और आपने अक्सर देखा होगा ऐसे घर जिनके मेन गेट पे लताएं होती हैं वो घर पनप नहीं पाते। इसको नोट कीजिए, वो घर हमेशा पुराने खंडरों में तब्दील हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि लताओं को नहीं लटकाना चाहिए, क्रीपर्स ज़रूरी हैं, लेकिन उनकी दिशाएं बहुत संजीदगी से चुननी चाहिए। मत्स्य पुराण इस बारे में एक इंडिकेशन देता है, उसमें भी Vastu की गाइडलाइंस हैं मत्स्य पुराण में, और वहाँ पर उल्लेख मिलता है। और वास्तुशास्त्र ये भी कहता है कि बेल और लताओं का जो सारा कनेक्शन है वो शुक्र से है। इन्हें घर के दक्षिण पूर्व भाग में स्थान में, खाली स्थान में लगाना चाहिए। दक्षिण पूर्व शुक्र की दिशा है, तो इस दिशा में क्रीपर्स जितने भी हैं वो लगाए जा सकते हैं, या शुक्र के मित्र की दिशाओं में लगाए जा सकते हैं। लेकिन जैसे ईशान कोण में, ईशान जो कोण है उसमें कभी भी क्रीपर नहीं लगाए जाते, अन्यथा आपकी तरक्की रुक जाएगी, है ना। तो हर एक का नियम, गुण और धर्म के हिसाब से तय होता है। ध्यान रखिएगा कुछ इस बात का कि बेल और जितने भी पेड़ हैं इनको दक्षिण पूर्व में सबसे नंबर वन वही सेट डायरेक्शन है, उसी में रखें और किसी भी चीज़ के सहारे इसको चढ़ा दें। कोशिश करें दीवार पे ना चढ़ाएं, कोई पोल वगैरह हो उस पर जरूर चढ़ा सकते हैं, या कोई पेड़ हो उस पर भी चढ़ सकती हैं, क्रीपर्स होते हैं ये। दक्षिण पूर्व दिशा में सुगंधित फूल, या जैसे कोई सुगंधित फूलों की जो लता है या बेल है, जैसे जिसे हम मधुमालती कहते हैं, जो लता है मधुमालती लता जो होती है उसे भी हम कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी लताएं हैं, आप फोटोज़ में भी देखेंगे, जिनको आप चढ़ा सकते हैं। लेकिन कोशिश ये कीजिए कि उन लताओं में कांटे ना हों, इस बात की थोड़ी सी कोशिश कीजिएगा। अग्नि दिशा यानी दक्षिण पूर्व में इन्हें लगाना शुभ फलों की वृद्धि करता है। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro Tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपका और हमारा, हम सभी का आने वाला जो कल है आज से कुछ बेहतर हो, कुछ सुंदर हो और सफल हो। कल Vastu ka Sach में आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।